राश्ट्रकवी मैथिली शरण गुप्त की 137 वी जहनती मनाई गई सामाजिक कारियों में अपनी भागीदारी देने वाले समाज सीवियों का शौल और श्रीफल भेट करके सम्मानित किया गया मुख्य वक्ता गहुई वैश्ट्रकवी मैथिली शरण गुप्त के जीवन में प्रकाश डालते हुए कहा कि हम सब को राश्ट्रकवी के बताय मार्ग पर चलना चाहिए और अपने बच्चों को शिक्षित करने और सामाजिक कारियों में सहभागी बनने के साथ साथ समाज में व्याप्त कूरीतियों को दूर करने में सहयोग करने का संकल्प लेना चाहिए युवावर्ग सामाजिक बुराईयों और नशे के सेवन से बचे शिक्षा और अन्य अच्छे कारियों में अपने परिवार और समाज का नाम रोशन करें आज जिन छात्र छात्राओं को सम्मान मिला है वो उनकी शिक्षा के प्रती महनत का प्रतिफल है आगे जाकर ये बालक बालिकाएं अपने जीवन को अग्रणी भूमिका में ले जाकर अपने परिजनों और गहोई समाज का नाम रोशन करेंगे कारिक्रम का शुभारम राष्ट्र कवी के चित्र पर माल्यारपन कर मुख्यतीती गहोई वैश्य समाज के राष्ट्री अध्यक्ष के कठल तथा अध्यक्षता गोहाई समाज अध्यक्ष राम प्रकाश गुपता द्वारा किया गया